साथियों, आप सभी जानते हैं कि भारत और pakistan को लेकर के चाहे किसी भी प्रकार के वाद विवाद क्यों ना हो, और ऐसे वाद विवाद में भारत का जीतना बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट और मायनेपूर्ण रखा जाता है, फिर चाहे क्रिकेट का मैदान हो या फिर जंग का मैदान। और अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर जब भी यह बात हो कि भारत और pakistan दोनों एक दूसरे के सामने कहीं पर भी आकर खड़े हो तो जीत भारत की होनी चाहिए। और इसी क्रम में आज का यह सेशन है। सेशन है भारत और pakistan के बीच में हुए एक ऐसे मामले की जानकारी आपके सामने रखने का जिसमें pakistan भारत से अंतर्राष्ट्रीय मंच पर जीत गया है। यही कारण है कि सुर्खी बनती है कि Pakistan beats India to in the vote to bag UNESCO vice chair role. UNESCO के अंदर वाइस चेयर का रोल लेना था और उसके अंदर india pakistan से हार गया है। क्या है ये पूरी कहानी विस्तार से बताएंगे, क्योंकि अल्टीमेटली इसे लेकर के भारत की एक जबरदस्त तरीके से मजाक बनाने के मूड में पाकिस्तानी आ गए हैं और भारत के ही लोग भारत सरकार से पूछने लग गए हैं कि आप तो ग्लोबल साउथ के मसीहा बनते हैं, गरीब देशों के मसीहा बनते हैं, मोदी जी जहां तहां जाते हैं कहते हैं कि हम ग्लोबल साउथ के साथ हैं, और अचानक आपकी लीडरशिप को क्या हुआ? एक छोटू सा देश जो कि अभी तक गरीबी के आलम में जी रहा था, वो आपके सामने से वाइस चेयरमैन की सीट लेकर के साइड हो लिया। आज का विषय बहुत इंटरेस्टिंग है। इस हार और जीत के सेशन में एक और जबरदस्त बात मुझे आपको बतानी है, क्योंकि अल्टीमेटली ये सारी चीजें तो हैं ही, इसके साथ साथ विदेश मंत्री जयशंकर साहब और हमारे जो बहुत सारे ऑफिसर्स अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर काम कर रहे हैं उनको भी लोगों ने ट्रोल करना शुरू कर दिया। जो अपोजिशन खेमे के हैं उनका कहना है कि आपकी लॉबिंग का और आपकी प्रेजेंस का क्या हुआ। बड़ी इंटरेस्टिंग कहानी होने वाली है, लेकिन इससे पहले मैं एक और बात आपको याद दिला दूं साथियों, और वो बात यह है कि आप में से बहुत सारे साथी हमारे ऐसे हैं जिन्होंने हाल ही के दिनों में मार्केट को चढ़ते हुए देखा है, मार्केट के अंदर बढ़त को देखा है, और अगर उस मार्केट की बढ़त ने आपको भी इंस्पायर किया है कि आप भी दो पैसे साइड इनकम के रूप में जनरेट कर लें, तो एक इंफॉर्मेटिव जानकारी मैं आपके साथ दो मिनट के लिए शेयर कर रहा हूं, उसे जरूर सुनिए। यह सेशन तो मैं आपके साथ साझा करूंगा बेहतरीन तरीके से। दोस्तों, क्या आपको पता है हाल ही में भारत का शेयर मार्केट दुनिया का पांचवां सबसे बड़ा मार्केट बना है। चार ट्रिलियन डॉलर की हमारे शेयर्स की वैल्यू क्रॉस हुई है। ये किनका पैसा लगा है? आपका और हमारा जैसे लोगों का पैसा। पैसा कहां से लगा है? अकाउंट से। लेकिन अकाउंट सेविंग नहीं है, अकाउंट डीमैट है। डीमैट अकाउंट जिसका लिंक मैंने कमेंट बॉक्स में दिया हुआ है, MarketWolf के थ्रू सिंपल सा प्रोसीजर है, फॉलो कर लीजिए और अकाउंट ओपन कर लीजिए। जीरो चार्जेस हैं, मेंटेनेंस का भी कोई चार्ज नहीं है, एनुअल कोई चार्जेस नहीं है। साथियों, आपको पता है डीमैट अकाउंट के थ्रू जब आप शेयर परचेज करते हैं या सेल करते हैं तो बड़ा दिमाग में डाउट ये रहता है कि अगर मैंने शेयर परचेज किया तो कहीं मेरा शेयर नीचे के भाव पर आ गया तो मेरा रखा हुआ पैसा जीरो तो नहीं हो जाएगा। उदाहरण के लिए आपने एक हजार रुपए के शेयर परचेज किए, अगले दिन पता चल रहा है मार्केट लुढ़क गया और आपके पैसे जीरो हो गए। MarketWolf एक ऑप्शन देता है कि आप अपने हजार रुपए के साथ में सो ना उस समय पहले ही लगा देना, यानी दिन में ही डिसाइड कर लेना कि मेरा स्टॉप लॉस यहां लगाना है, मतलब नौ सौ रुपए से नीचे भाव नहीं जाना चाहिए। तो आपका नौ सौ रुपए तक पैसा ट्रेड में इन्वॉल्व रहेगा, उसके नीचे अगर मार्केट जाता भी है तो आपका शेयर बिकेगा नहीं, सेफ रहेगा। और अगर आपने सेट कर दिया कि मेरा हज़ार का शेयर है, अगले दिन अगर 1200 रेट पहुंचे तो बिक जाना चाहिए, तो आप प्रॉफिट गेन का भी एंगल सेट कर सकते हैं, इतना होते ही मेरा शेयर बिक जाना चाहिए। इंटरेस्टिंग तरीका, ये तो प्रॉफिट मतलब स्टॉप लॉस, प्रॉफिट गेन ये सब लोग यूज करते भी हैं जो थोड़े बहुत जानकार हैं। इनका एक इंटरेस्टिंग तरीका that is known as wolf way. और इसमें यह क्या करते हैं कि अगर आपने कोई शेयर परचेज किया, आपको लगता है कि मार्केट रेज हो रहा है, जैसे अभी टाटा टेक्नोलॉजीज के साथ हुआ, जिस दिन आईपीओ आया लगभग पांच सौ रुपए के आसपास उनका शेयर लिस्ट हुआ, लेकिन लिस्ट होते होते वो भाव तेरह सौ तेरह सौ के ऊपर पहुंच गया। अब आप उम्मीद में बैठे हैं तेरह सौ पंद्रह सौ कब जाएगा, पंद्रह सौ सोलह सौ कब जाएगा, ये विचार कर रहे हैं। ऐसी स्थिति में आप स्टॉप लॉस लगा के बैठे हैं साढ़े चार सौ रुपए का कि यार इससे नीचे नहीं जाना चाहिए। आपने यदि वोल्फ वे चूज किया होता तो ये अपने हिसाब से आपका जो स्टॉप लॉस है ना ये बहुत ऊपर ले गए होते, यानी कि आप मार्केट से जब आउट होंगे उस समय प्रॉफिट लेके ही आउट होंगे। ऐसा ये एल्गोरिदम का यूज करके आपको फायदा पहुंचाने का प्रयास करेंगे। पता है इंटरेस्टिंग बात ये जान लीजिए, MarketWolf के थ्रू डीमैट अकाउंट खोलना जहां शून्य मेंटेनेंस चार्ज रखता है, साथ ही साथ यदि आप लोगों ने प्रॉफिट कमाया तो ही ये आपसे कोई कमीशन लेंगे, अगर आपने प्रॉफिट नहीं कमाया तो आपसे कोई भी चार्ज नहीं लिया जाएगा। है ना बड़ा इंटरेस्टिंग। यदि आप भी चाहते हैं भारत के इस बढ़ते हुए शेयर मार्केट में डीमैट अकाउंट के थ्रू ट्रेडिंग करना, तो चुनिए MarketWolf को। कमेंट लिंक बॉक्स में दिया गया है, जाकर चेक करिए। Thank you. अब इस काम की जानकारी के बाद में अब नॉलेज की बारी, और नॉलेज ये है कि जैसा आप सभी जानते हैं कि दुनिया ने 1945 में जब सेकेंड वर्ल्ड वॉर फिनिश हुआ तो बहुत सारे मामलों को निपटाने के लिए एक बहुत बड़ी एजेंसी का गठन किया, नाम था उसका united nations. united nations के अंदर ये जो आप लोग बैठे हुए देख रहे हैं ये तमाम प्रकार के मसले नहीं निपटा सकते, इसलिए बहुत छोटी-छोटी और एजेंसीज भी बनाई गई, जैसे फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन, जैसे आईएईए, जैसे कि आईएफएडी, जैसे इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन, जैसे आईओएम, जैसे यूनिसेफ। इसी प्रकार की तमाम एजेंसीज में से एक एजेंसी है जिसका नाम है यूनेस्को। साथियों, यूनेस्को की आज हम चर्चा कर रहे हैं और वो चर्चा क्यों इंपॉर्टेंट है, क्योंकि United Nation Education Scientific and Cultural Organisation एक ऐसी स्पेशलाइज्ड एजेंसी है जो यूनाइटेड नेशन के अंदर दुनिया में शांति, सुरक्षा, एजुकेशन, आर्ट्स और साइंस और कल्चर के क्षेत्र में प्रसारित करने के लिए गठित की गई है। और इसी की चाहत में आज का यह सेशन किया जा रहा है। यानी कि यूनेस्को जहां पर दुनिया के एक सौ पचानवे सदस्य हैं, उसकी चर्चा आज के सेशन में है। यानी यूनाइटेड नेशंस ने आर्ट्स के क्षेत्र में, विज्ञान के क्षेत्र में, शिक्षा के क्षेत्र में दुनिया का प्रभाव व्यापक रूप से अच्छा सिद्ध करने के लिए एक संगठन का गठन किया हुआ है। मुख्यालय इसका पेरिस के अंदर है। 1945 में इसकी स्थापना हुई है और इसकी वर्तमान में डीजी ऑड्रे अजोले हैं। आज इसी के रेफरेंस में बात है। क्यों है? क्योंकि हाल ही में एक टॉप स्टोरी बनी यूनेस्को को लेकर। क्या बनी?
As Global South helps Pakistan beat India at UNESCO 38 अनुपात 18, यानी कि 38 के मुकाबले 18 वोट से भारत हार गया। पाकिस्तान को मिले 38 वोट, भारत को मिले 18 वोट। और ये जो घटना जैसे ही हुई, इससे भारत के लोगों में बड़ी खिन्नता आई। आना स्वाभाविक था। खिन्नता आना स्वाभाविक इसलिए था क्योंकि पाकिस्तान की सुर्खी थी कि Pakistan emerge victorious over India, Bharat के ऊपर विजयी बनकर उभरा पाकिस्तान। आप यहां सुर्खी देखते हैं पाकिस्तान टुडे की, आप यहां पर रेडियो पाकिस्तान को देख सकते हैं, Pakistan defeats India to secure UNESCO vice chair for 2023 to 25 term. आप यहां पर तमाम अखबारों में पाकिस्तान के अंदर जो मतलब एक तरह से खुशी का इजहार हो रहा है कि पाकिस्तान ने पता नहीं क्या पा लिया है। अब ये क्या पा लिया है उसको भी समझाएंगे, क्योंकि पाकिस्तान खुश क्यों है बताते हैं। साथियों, पाकिस्तान ने इंडिया को एक चुनाव में हराया है। किसका चुनाव था? जब तक समझ में आ गया है, वाइस चेयरमैन का चुनाव था। यूनेस्को के अंदर छह वाइस चेयरमैन होते हैं, क्योंकि यूनेस्को ने दुनिया के इन सभी एक सौ पचानवे देशों को अलग-अलग खंडों में बांटा हुआ है। अलग-अलग खंडों में बांटा हुआ है से मतलब यह हुआ सैंतीस देश का एक समूह, बयालीस देश का एक समूह, ऐसे करके इन्होंने छह खंड बनाए हुए हैं। सभी छह खंडों के छह वाइस प्रेसिडेंट होते हैं। देखिए, यूनेस्को के स्ट्रक्चर को इस प्रकार से समझा जा सकता है। मैं एक वो लेके आया हूं आपके सामने समझाने के लिए, सो that आप इसको आसानी से समझ पाए। ऐसे समझिए, यूनेस्को के अंदर ये सारे कंट्रीज का नंबर है। इन कंट्रीज के नंबर में आप अगर ध्यान से पढ़ें तो यहां पर आपको ग्रुप नंबर फोर दिखाई दे रहा है, that is Asia and Pacific का। देखिए, इस पूरे के पूरे मतलब कम देशों के समूह की जो डीजी है उसका नाम ऑड्रे अजोले है, वो एक व्यक्ति हो चुका। अच्छा, इसके बाद में एक, दो, तीन, चार, पांच, छह, इसमें छह सब ग्रुप्स हैं, ये सब मिलकर यूनेस्को के मेंबर बनते हैं। इनमें से जो ये ग्रुप नंबर चार है, ये देखो ग्रुप नंबर चार, इसमें एशिया और पैसिफिक कंट्रीज शामिल होती हैं। इसमें कितने देश दिखाई पड़ रहे हैं? सैंतीस देश दिखाई पड़ रहे हैं। असल में इन छह के छह से एक एक व्यक्ति इलेक्ट किया जाता है जिसे वाइस चेयरमैन कहा जाता है। क्या कहा जाता है? Vice chairman. यह क्या करता है? जब डायरेक्टर जनरल या चेयरमैन छुट्टी पे होता है तो यह वाइस चेयरमैन उसकी पद को संभालता है। जैसे भारत में प्रेसिडेंट और वाइस प्रेसिडेंट है, जब प्रेसिडेंट नहीं है तो वाइस प्रेसिडेंट होंगे। लोकसभा का स्पीकर और वाइस, वाइस मतलब डिप्यूटी स्पीकर, तो जब स्पीकर नहीं होगा तो डेप्यूटी स्पीकर संभालेगा। कुछ उस प्रकार से जब अध्यक्षता करनी हो तो यह व्यक्ति इन छह में से कितने वाइस चेयर हुए? छह वाइस चेयरमैन हुए। ठीक है साहब।
अब दुनिया में पांच बड़े देश, चूंकि बढ़िया में आपको मालूम होना चाहिए united nations के अंदर पांच परमानेंट मेंबर भी हैं, उन पांच परमानेंट मेंबर के पांच प्रतिनिधि भी होते हैं। तो देखो छह तो हो गए इन छह समूहों से निकले हुए व्यक्ति, पांच हो गए जो पांच परमानेंट मेंबर्स के प्रतिनिधि जो चेयरमैन के ग्रुप एग्जीक्यूटिव बोर्ड में बैठने वाले लोग हैं, और एक हो गया चेयरमैन। इस प्रकार से इनकी जो एग्जीक्यूटिव बोर्ड है उसमें बारह मेंबर होते हैं। इंडिया ऑलरेडी एग्जीक्यूटिव बोर्ड में है, अभी भी है और वो पद पर बरकरार है, लेकिन आने वाले समय के लिए इलेक्शन हुआ है। उस इलेक्शन में भारत ने फिर से कंटेस्ट किया कि मैं फिर से इसके अंदर शामिल होना चाहता हूं, लेकिन भारत और यहां पर उम्मीदवार के रूप में खड़ा हुआ pakistan, उसने भारत को हरा दिया। तो उम्मीद है अब आपको यह समझ में आ गया होगा किस स्ट्रक्चर के लिए लड़ाई हो रही थी। ये सब की सब बारह लोग इन बचे हुए एक सौ नब्बे से अधिक देशों का प्रतिनिधित्व करते हैं। ठीक है साहब। अच्छा, अब मैं इस बात को थोड़ा वापस से शुरू करता हूं। देखिए, तो ये वोटिंग किस काम के लिए हो रही थी? वोटिंग हो रही थी दो हज़ार तेईस से लेकर के दो हज़ार सत्ताईस की अध्यक्षता के लिए। इंडिया ऑलरेडी इस यूनेस्को के एग्जीक्यूटिव बोर्ड में शामिल है। दो हज़ार इक्कीस से लेकर पच्चीस तक के लिए भारत को मेंबरशिप दी हुई है। ठीक है साहब, यहां पर इंडिया ऑलरेडी मेंबर है, आने वाले टर्म के लिए चुनाव लड़ रहा था जहां पर हम डिफीट में चले गए। चलो यहां तक की बात समझ में आ गई। इस बारह सदस्यीय टीम में छह वाइस चेयरमैन जो बनते हैं उनमें से एक का चुनाव था जिसे हम यूनेस्को में हार गए। क्लियर हो गया। अच्छा, हारने के बाद जो टर्म निकलकर आया वो क्या था? वो टर्म था ग्लोबल साउथ ने चुन लिया है। किसको चुन लिया है? pakistan को। अब ये ग्लोबल साउथ क्या है? ये बड़ा इंपॉर्टेंट टर्म है। क्या है इसको थोड़ा सा समझते हैं। आपको यहां पर एक लाइन दिख रही है, इसका नाम है ब्रांड लाइन। ये ब्रांड लाइन क्या है, मैं हल्का सा आपको इसके बारे में बता दूं। क्या था ना, असल में एक जर्मनी के चांसलर हुआ करते थे जिनका नाम था विली ब्रांट। क्या नाम था? Willy Brandt. Willy Brandt ने एक बार यह कहा कि दुनिया में कुछ ऐसा लगता है कि अगर एक लाइन खींच दी जाए तो उस लाइन के नीचे नीचे के जो देश हैं वो गरीब देश हैं, या कहिए तो लो इनकम कैटेगरी के हैं या मिडिल इनकम कैटेगरी के हैं। अगर इस लाइन को खींच दिया जाए, ये किसने बोला? जर्मनी के चांसलर ने बोला था, एक विलियम ब्रेंट नाम के हुआ करते थे। इसलिए इस लाइन से नीचे, यानी देखो मैप में पढ़ने का तरीका क्या होता है, ऊपर पढ़ा जाता है नॉर्थ, नीचे पढ़ा जाता है साउथ, राइट में पढ़ा जाता है ईस्ट और लेफ्ट में पढ़ा जाता है वेस्ट। तो इस लाइन के नीचे आप में से कुछ लोग जो ज्योग्राफी के जानकार हो सकते हैं वो कह सकते हैं सर इक्वेटर के नीचे सदर्न हेमिस्फीयर है, लेकिन विलियम जो ब्रेंट थे उन्होंने इस लाइन को थोड़ा ऊपर अज्यूम किया और कहा कि ये दुनिया के देश लो इनकम और लो मिडिल इनकम कैटेगरी के देश हैं। इस लाइन में से इन्होंने ऑस्ट्रेलिया, न्यूजीलैंड को साइड में रखा, ऐसे ही एशिया में से साउथ कोरिया को और जापान को बाहर रखा और ऊपर की तरफ तो रशिया वगैरह है ही। ठीक है, उम्मीद है आपको यह बात समझ में आ गई।
मोदी जी जब भी अंतर्राष्ट्रीय मंचों पर होते हैं तो वो खुद के साथ साथ इन सभी ग्लोबल साउथ के जो देश हैं उनका प्रतिनिधित्व भी करते हुए दिखाई देते हैं। वो कहते हैं कि मैं ग्लोबल साउथ की आवाज बन रहा हूं। जैसे आप यहां देखिए, 13 जनवरी 2023 की कटिंग है, prime minister Shri Narendra Modi opening remark, और इसमें यह क्या कहते हैं, I am happy to announce that India will establish a global south centre of excellence. यानी ग्लोबल साउथ के बहुत बड़े प्रवक्ता हैं प्रधानमंत्री। Climate action must ensure priority of global south, यानी कि मैं आपको वो न्यूज दिखा रहा हूं, अभी प्रधानमंत्री कोप 28 के लिए दुबई गए, तब भी इन्होंने एक शब्द यूज किया, that is global south. Climate finance technology extremely essential, यहां पर भी एक शब्द यूज हुआ ग्लोबल साउथ। सब जगह जहां दिखे भारत उठाकर एक शब्द निकाल लेता है ग्लोबल साउथ। अब ये जो ग्लोबल साउथ शब्द निकल कर आया, ये शब्द अपने आप में बहुत ज्यादा चर्चा में आया, क्योंकि दुनिया ने इस प्रकार से इसे उठाया कि ग्लोबल साउथ ने हमें चुन लिया है, यानी कि एक प्रकार से ग्लोबल साउथ के लिए ये अपने आप को बहुत बड़ी चीज बता रहे हैं पाकिस्तानी। इनका कहना है कि इंडिया को छोड़कर लोगों ने हमें चुना है, हमें अध्यक्षता दी है ग्लोबल साउथ के लिए। उम्मीद है अब आप लोगों को यह बात अच्छे से अब समझ में आ गई होगी। फिर लोगों की बारी आई फिरकी लेने की। लोगों ने कहा कि एक ऐसे देश को यूनेस्को, जो कि बात करता है आर्ट्स की, साइंस की, कल्चर की, एक ऐसे देश को लोगों ने चुन लिया जिसके पास में लिटरेसी रेट 56% है। एक ऐसा देश जिसके पास गिनती की UNESCO World Heritage साइट है, उसको यूनेस्को वालों ने वाइस चेयरमैन चुन लिया। तो यह समझ में आ सकता है कि यूनेस्को किस लेवल पर कार्य कर रहा है। हालांकि पाकिस्तानी इस बात से जहां एक और अपने आप को खुश देख रहे हैं, वहीं पर लोग इनसे कह रहे हैं कि चलो अच्छा है, अब इसी का विज्ञापन करके लोगों में थोड़ी पॉजिटिविटी ले आओ कि पाकिस्तान को गरीब देशों का नेता चुना गया है। और कुछ लोग इस तरह से दिलासा भारत को भी दे रहे हैं कि चलो अच्छा है, गरीबों ने अपना नेता आपको नहीं चुना, कम से कम लोग मानने लग गए हैं कि अब आप गरीब नहीं हो, क्योंकि आप ही बार बार कहते हो कि 2027 में तो हम दुनिया की तीसरी बड़ी अर्थव्यवस्था बन जाएंगे, इसका मतलब अब आप गरीब नहीं बचे हो। देखिए दोनों ही पहलू हैं, अब आप अपने आप को संतुष्टि देने के लिए कुछ भी कह दो, लेकिन भारत इस डिप्लोमेटिक रन में हार गया है। उम्मीद है आपको यह बात समझ में आनी चाहिए। लेकिन जब यह चर्चा चली रही थी, इसी बीच में एक इंटरेस्टिंग वाकया हुआ। असल में नवंबर के आर, आ, अंत के दिनों में ही यह वोटिंग हुई थी यूनेस्को में, और उसी समय पे पाकिस्तान के अंदर एक मंदिर है जिसका नाम है हिंगलाज माता मंदिर, सिंध प्रांत के अंदर, उसको पाकिस्तान में डिमोलिश किया जा रहा था। असल मायने में यह जो हिंगलाज माता मंदिर है यह पाकिस्तान के अंदर यूनेस्को हेरिटेज साइट है, और पाकिस्तान द्वारा उसे उस दिन डिमोलिश किया जा रहा था जिस दिन यूनेस्को के अंदर वोटिंग हो रही थी। तो लोगों ने फिर से इन्हें ट्रोल करना शुरू किया।
मैं आपको स्टेटिका का आंकड़ा साझा करता हूं जिसके अनुसार अगस्त 2021 में यूनेस्को के अंदर हेरिटेज साइट्स की अगर हम बात करें, जिन्हें यूनेस्को कहता है कि दुनिया के लिए यह महत्वपूर्ण है, उस प्रकार की साइट्स दुनिया में छठे नंबर की भारत में है। 2021 का आंकड़ा यह है और अपडेटेड आंकड़ा बढ़कर के अब 42 हो चुका है। दुनिया की सबसे ज्यादा वर्ल्ड हेरिटेज साइट इटली में है। तो आप यहां पर देख सकते हैं कि दुनिया में हम बहुत सारे हेरिटेज का संरक्षण करे हुए बैठे हैं। खैर कोई बात नहीं, भारत में फिलहाल 42 UNESCO World Heritage साइट हैं जो आपको पता चलनी चाहिए, यानी यूनेस्को खुद मानता है कि इन क्षेत्रों को संरक्षित रखने की आवश्यकता है। तो लोगों ने कहा एक pakistan है जिसके पास गिनती की 6 वर्ल्ड हेरिटेज साइट हैं, उनमें से भी एक हिंगलाज माता मंदिर है, उस पर भी ये लोग बुलडोजर चला रहे हैं। ये एक हिंदू मंदिर है इसलिए इसे टारगेट किया जा रहा है। वैसे मैं आपको बता दूं कि pakistan ने एक देश के रूप में अपना धर्म इस्लाम स्वीकार किया था, यानी कि वो देश सेक्युलर कंट्री ना होकर के धर्म के हिसाब से एक इस्लामिक देश है और वो इस्लाम के नाम पर कुछ भी करने के लिए अटेस्टेड है। यही तो कारण है कि pakistan के अंदर ये जो हिंदू मंदिर बन, बन, तोड़ा जा रहा था तो इसके खिलाफ कोई भी सेक्युलर व्यक्ति बयान देने के लिए सड़कों पर नहीं आया और यही कारण है कि शारदा पीठ जो कि पीओके के अंदर है उसे तोड़ने के लिए पुलिस वाले आपको दिखाई दे रहे हैं। हालांकि लोगों ने कहा कोर्ट का ऑर्डर है इसलिए तोड़ रहे हैं, जबकि सुप्रीम कोर्ट pakistan की बोल रही है कि इसे मत तोड़िए। वजह बताई गई कि इसे तोड़कर कॉफी हाउस बनाया जाएगा, यहां पर कॉफी पीने की जगह दी जाएगी। खैर, pakistan में मंदिरों का तोड़ना कोई नई बात नहीं है। pakistan जब बना था उस समय pakistan में लगभग 428 बड़े मंदिर थे। आज pakistan में घटकर 20 बड़े मंदिर बचे हैं। ये pakistan का वो रवैया दिखाता है जिससे कि भारत में रह रहे कुछ लोगों को आत्मविश्लेषण की आवश्यकता होती है कि एक देश तो धर्म के आधार पर बच गया और एक देश अभी तक अपने आप के सेक्युलरिज्म में इतना उलझा हुआ है कि ये ना तो विरोध करना जानता है ना अपना पक्ष रखना जानता है, और अगर रखने निकलता है तो फिर हमारे अपने ही रथ के जो घोड़े हैं वो अलग-अलग दिशाओं में भागने लगते हैं। ऐसा लगता है कि हमारे रथ में कई घोड़े लगे हैं, हम एक दिशा पकड़ के भागते हैं, दूसरे घोड़े उसको पीछे की तरफ धकेलने लगते हैं। खैर, भारत की नियति को कोई समझ नहीं पाया है। हम उम्मीद करते हैं कि हम अपनी पॉजिटिविटी के साथ निरंतर आगे बढ़ते रहेंगे। यूनेस्को में हुई भारत की हार पर ठीकरा फूटा भारत का प्रतिनिधित्व कर रहे विशाल शर्मा पर, जो कि यूनेस्को के अंदर भारत का प्रतिनिधित्व कर रहे हैं। जब इनके ऊपर ठीकरा फूटा कि आपने इस काम को ढंग से नहीं किया, तो इन्होंने कुल ऐसे 10 पॉइंट 11 पॉइंट निकालकर दिखा दिए कि देखो भारत ने अपने कार्यकाल में कितने जबरदस्त जबरदस्त यूनेस्को में कार्य कर दिखाए हैं। जैसे india ने फाइनेंस और एडमिनिस्ट्रेशन कमीशन को हेड किया। नंबर दूसरा, india ने फाइनेंशियल एडमिनिस्ट्रेटिव जर्नल क्वेश्चंस को हेड किया।
India एक्सबी बोर्ड के अंदर 21 से 25 तक के लिए चुना गया। इसके साथ साथ इंडिया वर्ल्ड हेरिटेज कमेटी के अंदर चुना गया। इन्होंने कुल मिलाकर इंडिया की 11 बड़ी उपलब्धियां गिना दी, जिसमें इन्होंने बताया कि केवल एक हार से आप भारत के प्रभाव को कम नहीं कह सकते, दुनिया को हमने 11 बार बड़े कारनामे करके दिखाए हैं। देखिए सर, जब आप जीतते हैं ना तो खुले दिल से क्रेडिट लेते हैं, तो हारेंगे भी ना तो भी सवाल आप ही से किए जाएंगे। ऐसा नहीं हो सकता कि आपको जीत के समय बधाइयां लें, लेकिन जब हार हो तो फिर आपको लोग सवाल ना करें। देखिए, ये बात सच है कि हम देश प्रेमी हैं और इस हार से हम हताश नहीं हैं, लेकिन मुद्दा जब बात हो बढ़ाई का, या तो उस समय क्रेडिट लेने आगे मत आओ, और अगर हार गए हो तो स्वीकार करने आओ, ठीक है ना। तो कुल मिलाकर के ये रही बात। बाकी इस विषय पर आपकी क्या राय है आप जरूर कमेंट बॉक्स के अंदर बता सकते हैं। और जैसा मैंने आपसे कहा कि अगर आप ट्रेडिंग में इंटरेस्ट रखते हैं तो सेबी रजिस्टर्ड MarketWolf का लिंक मैंने कमेंट बॉक्स में ओपन किया है, आप जाकर के वहां पर जीरो फीस के साथ अपना डीमैट अकाउंट खोलकर आज ही से, चाहे हजार रुपए से ही सही, ट्रेड में एंट्री लें और MarketWolf का वुल्फ वे अपनाएं। संभव है कि आप ट्रेड में जो आजकल बूम आई हुई है ट्रेड के अंदर, उसके थ्रू आप भी कुछ अंश धन का अपने साथ सेकंड इनकम के रूप में कमा पाएं। Thank you so much.